Assalamualaikum children. How are you all? I hope everyone is fine. So children, you all are having worksheet, right? सबके पास worksheet है ना बच्चो? So, अब हम worksheet number one करेंगे, okay? Worksheet number one में हैं आपके पास, कौन से कौन से अक्षर है? A-A-E-E, four अक्षर आपके पास worksheet number one में हैं. अभी हम oral पढ़ेंगे, उसके बाद return work करेंगे. So, ready for oral work? चलिए. A-S-E-A-N-A-R, A-S-E-A-N, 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 इसके बाद वाले अक्षर हैं, इसे इमली, इसे इ, इसे इ, इसे इमली, इसे इ, अब हम worksheet number one return work करेंगे. ओके, take out worksheet number one. चलिए अब हम लिखेंगे असे अनार यह कौन सा अक्षर है असे अनार असे अनार रीड एक राइट चिल्गन असे अनार इसी तरह आपको रीड करते वे कम्प्लेट फुल पेज लिखना है असे अनार अब हम इसके बाद लिखेंगे अब हम लिखेंगे आसे आ आसे आ वरक्षीट नमबर वन में दो अक्षर है बच्चो आसे अनार आसे आम इसी तरह आपको रीड करते वे कम्प्लेट फुल पेज लिखना है यह हमारी वरक्षीट नमबर वन कम्प्लेट हो गई अब हम वरक्षीट नमबर टू में जाएंगे चलिए बच्चो हम करेंगे वरक्षीट नमबर टू वरक्षीट नमबर टू में आपके पास आपको लिखना है ई से इमली का ई ए से इमली यह कौन सी वरक्षीट हम लोग कर रहे है वरक्षीट नमबर टू ई से इमली कौन सा चित्र है यहाँ पर ई से इमली का चित्र है ओके रीड एंड राइट ई कौन सा अक्षर है यह ई से इमली इसी तरह आपको रीड करते वे कम्प्लीट पेज लिखना है अब हम इसके बादवाली बड़ी ई लिखेंगे चलिए बच्चो आब हम लिखेंगे बड़ी ई ई से कौन सा चित्र है यहाँ पर ई ई से ई यह कौन सी वर्क्षीट हम लोग कर रहे है वर्क्षीट नमबर टू ई से ई ई से ई इसी तरह आपको रीट करते वे लिखना है उके चिल्डर कौन सी ई लिख रहे हैं हम लोग बड़ी ई लिख रहे हैं देखिए यहाँ पर ई के साथ ई की मात्रा भी है इसी तरह आपको कम्प्लीट फुल बेच लिखना है से एड प्राइट चिल्गा अब हम वर्क्षीट नमबर टू में रीक्याब करेंगे इन सारे अक्षर को कौन से कौन से आ आ ए ए इसे हम रीक्याब करेंगे कौन सी वर्क्षीट में वर्क्षीट नमबर टू के चलिए बच्चों अब हम अपनी वर्क्षीट नमबर टू कम्प्लीट करते हैं वर्क्षीट नमबर टू में आपको यह सारे अक्षर एक साथ लिखना है ओके चलिए लिखिए आ, आ, यहां पर आ के साथ आ की मात्रा है देखे, अब यहां हम लिखेंगे इ, इ, इ की मात्रा, यह बड़ी इ है और यह छोटी इ है, फिर से हम लिखेंगे आ, आ, इ, इ, इसी तरह आपको complete full page लिखना है, ओके चिल्रन, और आपको आपका work इसी तरह step by step करना है, worksheet 1, worksheet 2, worksheet 3, ओके, थैंक यू,